दुनिया के कई मैदानों ने इस कैरिबियाई बल्लेबाज का धमाका देखा होगा और इन दिनों गेल कनाडा में खेली जा रही ग्लोबल टी ट्वेंटी लीग का हिस्सा है। शुक्रवार को कनाडा के ब्रैम्पटन मैदान पर वैंकूवर नाइट्स की ओर से खेलते हुए गेल के एडमंटन रॉयल्स के खिलाफ चौरानवे रन की धमाकेदार पारी खेली। गेल ने रॉयल्स के खिलाफ पाकिस्तानी गेंदबाज शादाब खान के एक ही ओवर में चार छक्के और दो चौकों की मदद से बत्तीस रन बनाए। शादाब खान पारी का तेरहवां ओवर फेंकने आए। उस समय नाइट्स को 48 गेंदों पर जीत के लिए उनसठ रन बनाने थे। गेल ने इस लेग स्पिनर के ओवर की पहली गेंद पर शानदार छक्का जड़ा। इसके बाद अगली स्क्वायर लेग बाउंड्री पर छह रन के लिए भेजी और उसके बाद अगली दो गेंदों पर उन्होंने दो चौके लगाए और ओवर की आखिरी दो बॉल पर मैक्सिमम के लिए भेजी गई इनके द्वारा। ओवर समाप्त होने तक उनकी टीम को 42 गेंदों पर 27 रन चाहिए थे और गेल का स्कोर 43 गेंदों पर चौरानवे रन हो चुका था। वह हालांकि अपने स्कोर में इजाफा नहीं कर सके और 44 गेंदों पर चौरानवे रन बनाकर बेन कटिंग की गेंद पर आउट हो गए और अपनी पारी में उन्होंने छह चौके और नौ छक्के लगाए। इससे पहले वैंकूवर नाइट्स ने टॉस जीतकर पहले फील्डिंग का फैसला लिया और रॉयल्स की टीम ने कटिंग्स के बहत्तर रनों की मदद से 20 ओवरों में 9 विकेट पर एक सौ पैंसठ रन का स्कोर बनाया और जवाब में गेल की ताबड़तोड़ पारी की मदद से रॉयल्स ने 16.3 ओवरों में ही चार विकेट के नुकसान पर एक रन बनाकर आसानी से जीत अपने नाम करी और गेल को उनकी दमदार पारी के लिए मैन ऑफ द मैच भी चुना गया।